कोरोना वाइरस के बढ़ते प्रकोप ने बॉलिवुड के कई सेलिब्रिटीज को अपनी चपेट में ले लिया है इसी के चलते एक्टरस कंगना रनौत भी कोरोना की जद में आ गई है उन्होंने इंस्टाग्राम पोस्ट के जरीए अपने कोविड टेस्ट की रिपोर्ट साचा की और बताया की वो कोरोना पॉजिटिव है इसी के साथ कंगना ने अपना हाल चाल भी शेयर किया है कंगना रनौत ने ध्यान में लीन अपनी फोटो शियर कर कोरोना पॉजिटिव होने की खबर दी वो लिखती है मुझे पिछले कुछ दिनों से थकान और कमजोरी महसूस हो रही थी और आखों में हलकी जलन भी थी हिमाचल जाने की सोच रही थी इसलिए आज मैंने टेस्ट करवाया जब पता चला कि मैं कोरोना पॉजिटिव हूँ मैंने खुद को कुरिंटीन कर लिया है मुझे अंदाजा नहीं था कि ये वाइरस मेरे शरीर के अंदर पार्टी कर रहा है अब जब मुझे पता चल गया है तो मैं इसे खत्म कर दूंगी प्लीज किसी को भी खुद से जीतने की ताकत ना दें अगर आप डरे हुए हैं तो ये आपको और भी डराएगा आए इस कोविड-19 का खात्मा करें ये कुछ नहीं बस एक छोटे समय का फ्लू है जिसे बहुत अटेंशन मिली और अब ये लोगों को डरा रहा है हर हर महादेव कोरोना से संक्रमित होने की खबर के बाद कंगना के फैंस ने उनके जल्द ठीक होने की काम ना की है पिछले दिनों कंगना रनौत के ट्वीटर अकाउंट सस्पेंट होने की खबर ने संसनी मचा दी थी पश्चियम बंगाल चुनाव के बाद वहाँ भड़की हिंसा और बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बेनरजी पर आपत्ती जनक टिपनी करने के बाद कंगना के इस माइक्रो ब्लॉगिंग अकाउंट पर ताला जड़ दिया गया कंगना ने इस पर नाराज की भी जताई थी कंगना ने सस्पेंशन के संदर्भ में कहा ट्वीटर ने ऐसा करके मेरा ही पॉइंट साबित किया है कि वो अमेरीकी है और जर्म से ही श्वेत अश्वेत पर अपना मालिकाना हक समझने लगता है वो आपको बताना चाहते है कि हमें क्या सोचना चाहिए क्या बोलना चाहिए और क्या करना चाहिए मेरे पास बहुत सारे प्लैटफॉर्म्स हैं जहां मैं अपनी आवाज बुलंद कर सकती हूँ मैं सिनिमा के जरी भी अपनी कला को दिखा सकती हूँ मेरा दिल देश के उन लोगों के लिए तूट जाता है जुने सताया गया, अत्याचार हुए, नौकर बना कर रखा गया और हजारों सालों तक उन पर पाबंदियान लगा कर रखी गई इस दुख का कोई अंत नहीं है ब्यूरो रिपोर्ट, न्यूस वर्ल्ड इंडिया